ग्लोबल मार्केट में चावल काफी सस्ता हो गया है। इसकी कीमतों में 600 डॉलर प्रती टन से अधिक की गिरावट दर्स की गई है। हालांकि जून से जुलाई के आसपास इसके रेट में बढ़ोतरी भी हो सकती है। एक्सपर्ट का कहना है कि कीमतों में बढ़ोतरी तब ही संभव है जब एशिया में धान का बंपर उत्पादन होगा और मौनसून भी साथ देगा। मिली जानकारी के मुताबिक चावल की कीमतों में गिरावट इसलिए आई है क्योंकि भारतीय सीमा शुल्क अधिकारियों ने खेपों की जाच कड़ी कर दी है इससे उबले और सफेद चावल के शिप्मेंट रुग गए हैं थाई राइस एक्सपोर्टर्स एसोसियेशन के अनुसार भारत के उबले चावल की लागत और माल भाड़ा 537 से 541 डॉलर प्रती टन है जबकि थाई लैंड द्वारा 604 डॉ और पाकिस्तान द्वारा 601 से 605 डॉलर प्रती टन पर बेचा जाता है। थाई लैंड से आने वाले शिप्मेंट के लिए सफेद चावल की कीमतें गिरकर 602 डॉलर प्रती टन हो गई हैं और पाकिस्तान और व्यत्नाम से आने वाली खेप के लिए यह घटकर 575 से 585 डॉलर प्रतिटन हो गई है। ऐसे में भारत ने खाद्यान की बढ़ती कीमतों को कम करने के अपने प्रयासों के तहट ही 20 जुलाई 2023 को सफेद चावल के निर्यात पर प्रतिबंद लगा दिया था। क्रिशी और किसान कल्यान मंत्राले के अनुसार, खरीफ और रभी सीजन के दोरान भारत का चावल उत्पादन 2022 से तेईस में 125.51 मिलियन तन की तुलना में 123.83 मिलियन तन होने का अनुमान लगाया गया है। वहीं जायद या ग्रीश मकालीन चावल का उत्पादन लगभग 10 मिलियन तन है और इसके परिनाम की प्रतिक्षा है। हालां की भारत के निर्याद प्रतिबंधों के मदेंजर 2023 से चौबीस के दोरान उच्च चावल निर्याद को देखते हुए दोनों देशों के पास कम कैरी ओवर स्टॉक हो सकता है। अंतराष्ट्रिय अनाज परिशद ने अपने नए आंकडों में बताया है कि कुल उप्योग और भंडार में गिरावट के अलावा विश्व चावल उत्पादन में मामूली कमी का अनुमान है। हालां कि 2024 से 25 में तेजी देखी जा सकती है। हालां कि व्यापार में विस्तार सीमित हो सकता है क्योंकि भारत का प्रतिबंद जारी रह सकता है। भारत ने शुरुआत में सितंबर 2022 में तूटे हुए चावल के निर्याद पर प्रतिबंद लगा दिया था, फिर उसने सफेद चावल के शिप्मेंट पर 20 प्रतिशत शुल्क भी लगाया था। एक उम्मीद ला नीना मौसम की भविश्यवानी है, जो इस साल जुलाई से एशिया में अधिक बारिश लाएगा। 2023 से 2024 के दौरान चावल का उत्पादन अलनीनो मौसम से प्रभावित हुआ, जो जून 2023 में उबरा, जिसके परिनामस वरूप पूरे एशिया, विशेश रूप से भारत और थाईलैंड में शुश्क मौसम हुआ है। Bureau Report Market Times TV